अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर के.वी. जॉर्ज ने कहा है कि प्रदूषण की तीव्रता संबंधित क्षेत्र की वातावरणीय स्थिति पर निर्भर होती है। दिल्ली का वातावरण nagpur से अलग है। दिल्ली जैसा प्रदूषण nagpur के लोग सहन नहीं कर सकेंगे।
इसके मद्देनजर औद्योगिकीकरण का विस्तार तय करना होगा। सेंटर फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट और यूसेड अमेरिका के संयुक्त तत्वाधान में मीडिया के लिए एयर क्वालिटी लीडरशिप कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस अवसर पर डॉक्टर जॉर्ज ने nagpur और चंद्रपुर की हवा की गुणवत्ता पर मार्गदर्शन किया। उन्होंने दिल्ली के ऑड इवन फॉर्मूला और एंटी स्मोक टावर का जिक्र करते हुए कहा कि हवा को शुद्ध रखना आसान काम नहीं है। उन्होंने कहा कि अभी फिलहाल में nagpur शहर में वायु प्रदूषण का भार कम है, यहाँ ताप बिजली घरों से होने वाला प्रदूषण ज्यादा है। डॉक्टर जॉर्ज ने कहा कि केंद्र सरकार ने बिजली केंद्रों में FGD लगाने की टाइमलाइन तय की है, लेकिन इसकी उपयोगिता आने वाले समय में ही पता चल सकेगी। छाती रोग विशेषज्ञ डॉक्टर समीर अरबट ने कहा कि प्रदूषण की वजह से स्वास्थ्य की समस्या हो रही है। जन्म लेने से पहले ही मां के गर्भ में पल रहे बच्चे पर भी प्रदूषण का असर हो सकता है। उन्होंने कहा कि त्वचा और फेफड़े सीधे हवा के संपर्क में रहते हैं। ऑक्सीजन के जरिए वातावरण का प्रदूषण सीधे फेफड़े तक पहुंचता है। लंबे समय तक दुष्परिणामों का पता नहीं चल पाता है, लेकिन तकलीफ शुरू होने के बाद पहले जैसी स्थिति प्राप्त नहीं हो सकती। प्रदूषण से फेफड़े, हृदय, मस्तिष्क की बीमारी और दिल की बीमारी भी बढ़ रही है। कुल मौतों में 25% मौतों के लिए प्रदूषण का कारण होता है।